हैं यह फ्रेंण्स वेल्कम तो माइचेनल कॉंपोटीशन वैल जैसा कि आज हम आपको बताएंगे कि जो फिजिकल साइश का exam हुआ था सब्जेक्ट फिजिकल साइश साइस का तो आज हम इसमें इस सब्जेक्ट की कटाफ के बारे में जानेगे कि इस subject की कटाफ कितनी जा सकती है तो कटाफ जाने से पहले हम कुछ previous sir की कटाफ को देख लेते हैं जिनके हिसाब से जिनके base पे हमने कटाफ बनाई है तो जैसे बात करें अगर जून 2021 की तो जून 2021 में जो आपने कटाफ देखी थी, देखी थी कि अन्रिजर्व में जो JRF एन असिस्टंट के लिए गई थी 38.81 बन गई थी और EWS की 33.00, OBC की 33.00, SC की 25.00 और ST की 25.00 गई थी वहीं बात करें असिस्टंट पोफेसर अलिकी, तो 34.934 अन्रिजर्व की गई थी और 33 गई थी आपकी EWS की, 33 OBC की और 25 SC की और ST की कितनी गई थी 25 गई थी वहीं अगर हम बात करते हैं जून 2022 की, तो जून 2022 में JRF की जो गई थी अन्रिजर्व की 46.25, EWS की 40.68, OBC की 39.68 और SC की 31.56, ST की 26.87 गई थी वहीं असिस्टेंट पोफेसर अलिकी बात करें हम, तो 41.62 अन्रिजर्व की, EWS की 36.61, OBC की 35.71 और SC की 28.40, और ST की 25.00 गई थी तो यह कुछ प्रिवियस एर की कटाफ सी जो मैंने आपको बताई, तो चलिए अब हम बढ़ते हैं कि जो इस बार की कटाफ जा सकती है, जून 2023 की वो कितनी जा सकती है, तो जून 2023 की अगर हम बात करें, तो जून 2023 में जो जा सकती है और जितना भी यह डेटा है में पीवेसर की कटाफ के बेस पर जितने बच्चे हमारे इस वीडियो को देख रहा है वो हमारे इस वीडियो के कमेंट सेशनल पर जाकर अपने एक्जाम का रिवीव भी दे सकते हैं ताकि हम आगे और भी ज्यादा हाइली एक्सपेक्टेड एटाफ आपको प्रोवाइट करा सके तो ज्यादा ज्यादा बच् तarme कैंड ब्सेशनल परोवाइटर है में का रिवीडियो को दे रो ज।